आज के समाचार पत्रों में एक ख़बर छपी है कि हुरियत के जो अलगावादी नेताशी गिलानी है उन्होंने ये दावा किया है कि शी नरेंद्र मोदी के कुछ तथा कथित प्रत्निधी उनसे मिले थे कश्मीर के बारे में चर्चा करने के लिए जिलानी का ये दावा बेबुनियाद जूटा प्रायोजित और एक प्रकार से पूर्ण पुर्वाग्रा से ग्रसित है बीजेपी की ओर से हम पूरे जिम्वारी के साथ ये इसपश्ट करना चाहेंगे कि शिनरेंद्र मोदी का कोई भी प्रत्निधी किसी भी समय जिलानी से नहीं मिला है और उनका ये दावा बिलकुल जूटा है भारती जन्ता पार्टी का ये इसपश्ट मानना है कि जम्मु कश्मीर भारत का अभिन अंग है और बीजेपी जम्मु कश्मीर के विकास सुशाशन के प्रती प्रतिबद्ध है और इस तरह की जो अलगावादे ताकते हैं वो जान बूच कर वहाँ के जन्ता और वहाँ के नौजवानों की आशाओं और अपेक्शाओं के विपरीत जाकर अलगावाद की बात करते हैं हमारा ये मानना है कि कश्मीर की सबसे बड़ी समस्या गुड गवर्नेंस का अभाव है वहाँ भ्रष्टाचार है वहाँ विकास होना चाहिए वहाँ के नौजवानों को नौकरी मिलनी चाहिए जिसकी कमी है हम ये मांग करेंगे कि जिडानी साहब माफी मांगे इस जूट बयान के लिए और जिस प्रकार से उन्होंने कश्मीर के अवाम को गुम्रा करने की कोशिश की है हम उसकी पुरी भर्षना करते हैं हम पुरा दुराना चाहते हैं कि BJP की ओर से कोई भी प्रत्निधी श्री गिलानी से नहीं मिला है A news has appeared in different segments of media about an alleged claim of the separatist leader Hurriyat of Jammu and Kashmir Shri Gilani that two alleged representatives of Shri Narendra Modi met him about the issue of Kashmir The BJP would like to emphasize that the said claim is totally baseless, unfounded, mischievous, malicious and full of prejudice against the BJP We would like to highlight very clearly and categorically and with full sense of responsibility that no representative of Shri Narendra Modi whatsoever has ever met Shri Gilani The BJP firmly believes that Jammu and Kashmir is an integral part of India and the BJP is committed for development of Jammu and Kashmir where good governance is the biggest casualty where corruption has led to the loss of development and progress The people of Jammu and Kashmir, the young people need job, need development, need good governance need a corruption free administration but instead of addressing these fundamental issues the separatist leaders have tried to cloud the aspirations of young people which the BJP strongly condemns We reiterate that Jammu and Kashmir is an integral part of India The BJP has a firm view and the BJP is committed to ensure the development of Jammu and Kashmir You would like to demand Mr. Gilani that he must apologize for making this scandalous, false and unfounded statement Thank you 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 Well, as far as development is concerned, Modiji has always said he wants to take every chief minister on board. That is what the idea of India is about, where the PM works with CM as far as development is concerned, regardless of the political color of the chief minister. But as far as the campaign in Bengal is concerned, the BJP is very resurgent. And let me tell you, not only in Bengal, but also in Tamil Nadu and also in Keraja In the areas where the BJP is conventionally weak, the results are going to be very promising for BJP. इस पुस्ता को पढ़ने के बाद ही हम कमेंट करेंगे लेकिन जिस तरह से आर्म्स डीलर को बचाने की कोशिश की गई है कौत्रोकी से लेकर के बाकी तक अगर कौंग्रेस के नेताओं का मुलायम संबंद ऐसे डिलर्स के साथ में है ऐसी बाते आती हैं तो अपने आप में कोई आश्रक की बात नहीं है उन्हों ने कहा है कि हमारे लोग मिलने गए थे बीजेपी आपको मालू मैं राजनास सिंग के अगवाई में एक तीम वहाँ जाती रही है मैं भी उसका मेंबर रहा हूं हमने सबों से अपील किया है कश्मीर का विकास नहीं हुआ भष्टाचार के कारण सुशासन के अभाव के कारण नौकरिया नहीं होने के कारण पूंजी निवेश नहीं होने के कारण ये बड़े सवाल है हम इसकी पूरी भर्ष्टा करते हैं जो पार्टिया भाजपा और नरेंद्र मोधी की हवा से परशान है वो अब सरकारी तंत्र का दुरूपियोग करने पर आमादा है एक तरफ NCP के एक नेता बोलते हैं कि मेरी बहन को वोट दो वरना पानी काट देंगे दूसरी तरफ मुलायम सिंगादों ये कहते हैं कि सिक्षकों हमें वोट नहीं दोगे तो तुम्हें नौकरी से बेदखल कर देंगे तो ये घबराहत है ये परशानी है हम उमीद करेंगे चुनाव आयोग इस बारे में यतुजित करवाई करेगा लेकिन वो जितनी भी घबराहत दिखाएं या लोगों को ड्राने की कोशिश करें हिंदूस्तान के जंता ने अप्ना मत जिला दिया है Mr. Modi spoke there in the company of Dr. Joshi, please correct yourself वह वह जोचिन की जानूर जोच भीजिए भीजिए के वह जी आजिक अपर लोगे हाथा लिकिन प्राइप जी नहीं जड़ा को। वहते हैं अंज आवश वे ज सीच था जिए सित्व अ आपिजिए गॉटरिग्वार्णी भॉट्ट पॉटर्म ऑप्लानु च्टीजुडूर्णीजूर्ज टानु जिए अखिसिते हैं रुट सेट्टर्ट पोटेस्चानी हैं च्टोर्टर्मौ शोलिगिए एप गॉट्टे एक सवाल एक स्क्वाइर का जमीन कहा की बात पुरहा है देखिए राहूल गांधी बैलून और टौफी से बाहर नहीं निकल सके है इसलिए माता जी को अमेठी जाना पड़ रहा है उनको टौफिक लाने के लिए हमें और कुछ नहीं कहना है जिस तरह से गुजरात में जमीन दी गई है उस जमीन की तारीफ उस जमीन देने की प्रक्रिया की तारीफ सुप्रीम कोट ने भी की है वहाँ बिलकुल ट्रास्परेंट सिस्टम से हुआ है और राहूल गांधी कृप्या करके अपना होमवर्क करना सीखिये कुछ पढ़ना लिखिया सीखिये गुजरात की कॉंग्रेस की सरकार ने कितने हजारों एकर जमीन पूर्व में उद्योग को दी है ये उनको भी जानना चाहिए आज हमें इस बात को समझना पड़ेगा जो मोदी जी ने भी कहा है अगर नौकरी देना है तो उद्योग लगाना पड़ेगा उद्योग लगाना है तो सरकार को सहयोग करना पड़ेगा लेकिन कॉंग्रेस की प्रकरिया लूट की रही है मोदी जी की प्रकरिया इमानदारी और पार्दाश्चता की रही है ये एक डेसिक अंचारी सिंग जहां तक रॉबर्ट वाडरा का सवाल है इस बारे में हम चर्चा कर चुके हैं और कल भी मैंने इस बात को उठाया था कि सोनिया जी और राहुल जी जो आप गुजरात के विकास के चिंता बहुत करते हैं दलत तर्थियों पर जरा एक चीज़ बता दीजिए कि रॉबर्ट वाडरा का इतना विकास कैसे हो गया कुछ लाख रुपे के निवेश्ट पर उनक बात के तक यहोगा, थैंक यहोगा